Welcome to Studyplug. एक keyboard में कुछ स्पेशल कीज भी अवेलेबल होती है। अब हम इन्हीं स्पेशल कीज के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे space bar. Space bar key यह एक keyboard की सबसे लंबी की होती है और इस space bar key की मदद से हम कोई भी दो लेटर या कोई भी दो नंबर्स के बीच में स्पेस दे सकते हैं। हम कह सकते हैं कि space bar का यूज़ हम स्पेस देने के लिए करते हैं। अब बात करते हैं बैक स्पेस की के बारे में। बैक स्पेस की को हम किसी भी लेटर को इरेज करने के लिए यूज़ करते हैं। जब हम बैक स्पेस की को प्रेस करते हैं तो यह लेफ्ट साइड के कैरेक्टर को इरेज कर देता है। हम कह सकते हैं कि बैक स्पेस की के द्वारा किसी भी लेटर के लेफ्ट साइड के कैरेक्टर को हम इरेज कर सकते हैं। जितने भी कैरेक्टर इरेज करने हैं, हम उतनी बार बैक स्पेस की को प्रेस करते हैं। अब देखते हैं कि delete key किस लिए यूज़ की जाती है। delete key को हम बैक स्पेस की की तरह ही लेटर्स को इरेज करने के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब हम बैक स्पेस की का यूज़ करते हैं तो हमारे लेफ्ट साइड के कैरेक्टर इरेज होते हैं, जबकि delete key में जब हम किसी लेटर को इरेज करते हैं तो कैरेक्टर के राइट साइड का लेटर इरेज होता है। अब देखते हैं कैप्स लॉक की के बारे में। कैप्स लॉक की का यूज़ हम कैपिटल लेटर्स को टाइप करने के लिए करते हैं। कैपिटल लेटर को टाइप करने के लिए सबसे पहले हम कैप्स लॉक की को प्रेस करते हैं।
कैप्स लॉक की प्रेस करने के बाद जो भी लेटर हमको टाइप करना है उसको प्रेस करते हैं। और जब हम उस लेटर को प्रेस करते हैं तो हमें हमारा कैपिटल लेटर मिल जाता है। इसी तरह यदि हम चाहते हैं कि दोबारा स्मॉल लेटर्स टाइप करते हैं तो हमें फिर कैप्स लॉक की को प्रेस करना होता है। हम कह सकते हैं कि कैप्स लॉक की को प्रेस करने से हम कैपिटल लेटर टाइप कर सकते हैं। और जब हम दोबारा कैप्स लॉक की को प्रेस करते हैं तो हम फिर से स्मॉल लेटर टाइप कर सकते हैं। अब हम shift key के बारे में पढ़ते हैं। shift key एक बहुत ही स्पेशल की होती है। हमारे पास number keys पर कुछ सिंबल्स भी अवेलेबल होते हैं। जब हम एक keyboard में देखते हैं तो हमें number keys पर कुछ सिंबल्स भी दिखते हैं। इन्हीं सिंबल्स को टाइप करने के लिए हम shift key का यूज़ करते हैं। अब हम देखते हैं कि shift key की मदद से हम किस तरह से इन सिंबल्स को टाइप कर सकते हैं। सबसे पहले हम shift key को प्रेस करते हैं और उसको दबाकर रखते हैं। इसके बाद जो भी सिंबल हमें टाइप करना होता है, उस सिंबल की को प्रेस करते हैं ताकि हम उस सिंबल को टाइप कर सकें। सिंबल टाइप करने के बाद हम दोनों ही कीज को रिलीज कर देते हैं। यदि हम बिना कैप्स लॉक की की मदद के कैपिटल लेटर टाइप करना चाहें तो इसके लिए भी हम shift key का यूज़ कर सकते हैं। मान लो हमारा कैप्स लॉक की ऑफ है, मतलब यदि हम बिना कैप्स लॉक की की मदद के कैपिटल लेटर टाइप करना चाहते हैं तो shift key की मदद से कैपिटल लेटर टाइप करने के लिए सबसे पहले हम shift key को प्रेस करते हैं।
और उसको दबा कर रखते हैं। इसके बाद जो भी लेटर हम कैपिटल में टाइप करना चाहते हैं, उस लेटर को प्रेस करते हैं और ऐसा करने पर स्क्रीन पर हमें वह कैपिटल लेटर दिखने लगता है। हम कह सकते हैं कि shift key की मदद से हम सिंबल कीज को टाइप कर सकते हैं और किसी कैपिटल लेटर को भी टाइप कर सकते हैं। अब पढ़ते हैं एक और स्पेशल की के बारे में, जिसे enter key कहा जाता है। नॉर्मली enter key का यूज़ कर्सर को नेक्स्ट लाइन पर मूव करवाने के लिए किया जाता है। यदि हम एक नई लाइन से टाइपिंग स्टार्ट करना चाहते हैं या एक नया पैराग्राफ स्टार्ट करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले enter key प्रेस करना चाहिए। enter key प्रेस करने के बाद हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन पर मूव हो जाता है और फिर हम दोबारा टाइप कर सकते हैं। अब बात करते हैं arrow keys के बारे में। arrow keys जो है वो कर्सर को अलग-अलग डायरेक्शंस में मूव करने के काम आती है। इन कीज़ को कर्सर control keys भी कहा जाता है। arrow keys गेम्स खेलने के लिए भी यूज़ की जाती है। साथ ही साथ यह फाइल्स या फोल्डर्स को सिलेक्ट करने के काम भी आती है। अब हम कुछ और स्पेशल कीज़ के बारे में पढ़ते हैं और देखते हैं function keys क्या होती है और किस काम में आती है। हमारे पास एक keyboard में कुछ स्पेशल बटन्स होते हैं और ये बटन्स कुछ पर्टिकुलर ऑपरेशंस के लिए ही यूज़ किए जाते हैं। यह बटन्स keyboard के टॉप पर होते हैं और इनकी नंबरिंग F1 से लेकर F12 तक होती है। इन्हीं 12 बटन्स को हम function keys कहते हैं, जिन्हें हम अलग-अलग ऑपरेशंस में यूज़ करते हैं।
इसके बाद हम पढ़ते हैं alter key के बारे में। जब भी हम alter key का यूज़ करते हैं तो हम उसके साथ एक दूसरी की का यूज़ भी करते हैं। जब भी हम किसी दूसरी की के साथ alter key का यूज़ करते हैं तो उस पर्टिकुलर की का बिहेवियर चेंज हो जाता है और जो भी काम वो करती है, उसकी जगह वो एक दूसरा ऑपरेशन परफॉर्म करने लगती है। इसीलिए हम इस की को alter key कहते हैं। अब देखते हैं control key क्या काम करती है। control key का यूज़ भी हम दूसरी कीज के साथ ही करते हैं। कुछ पर्टिकुलर ऑपरेशंस परफॉर्म करने के लिए हम कंप्यूटर के keyboard में control keys के साथ दूसरे कीज के कॉम्बिनेशंस को यूज़ करते हैं। जैसे यदि हम एक फ़ाइल को कॉपी करना चाहते हैं तो हम उसे control key की मदद से कॉपी कर सकते हैं। एक फ़ाइल को कॉपी करने के लिए हम उस फ़ाइल को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद हमें control key के साथ सी का यूज़ करना पड़ता है। जब हम कंट्रोल प्रेस करने के बाद अल्फ़ाबेटिक की सी को प्रेस करते हैं तो वह फ़ाइल कॉपी हो जाती है। इसके बाद जहाँ भी हम उस फ़ाइल को पेस्ट करना चाहते हैं, हम उस जगह जाकर control key के साथ अल्फ़ाबेटिक की वी को प्रेस करते हैं। ऐसा करने पर वह फ़ाइल उस जगह पर पेस्ट हो जाती है। इस तरह से हम अलग-अलग ऑपरेशंस में control key का यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं एस्केप की क्या होती है।
नॉर्मली यदि किसी कंप्यूटर में कोई ऑपरेशन या कोई टास्क परफॉर्म हो रहा है और हम चाहते हैं कि हमारा कंप्यूटर उस टास्क को वहीं छोड़कर फिर से प्रीवियस मेन्यू पर वापस आ जाए तो इसके लिए हम एस्केप की का यूज़ करते हैं। एस्केप की को प्रेस करने से वह पर्टिकुलर एक्शन वहीं रुक जाता है और हमारा सिस्टम प्रीवियस मेन्यू पर वापस आ जाता है। अब हम कुछ और स्पेशल की के बारे में देखते हैं, जैसे कि tab key. tab key का यूज़ कर्सर को फाइव स्पेस फॉरवर्ड जंप कराने के लिए किया जाता है। tab key का इस्तेमाल हम कर्सर को फाइव स्पेस फॉरवर्ड डायरेक्शन में जंप कराने के लिए करते हैं। हम कह सकते हैं कि हम tab key को प्रेस करके कर्सर को फाइव स्पेस आगे के डायरेक्शन में मूव करा सकते हैं। एक और स्पेशल की होती है जिसे home key कहते हैं। home key का यूज़ कर्सर को लाइन की बिगनिंग पर लाने के लिए किया जाता है। हम कहते हैं, यदि हम चाहें कि कर्सर लाइन की शुरुआत में मूव किया जाए तो इसके लिए हम home key को प्रेस करते हैं। अब हम एंड की के बारे में पढ़ते हैं। एंड की प्रेस करने से हमारा कर्सर लाइन के एंड में मूव हो जाता है। अब page up की के बारे में देखते हैं कि page up की को हम किस लिए यूज़ करते हैं। यदि हम चाहते हैं कि हमारा कर्सर एक स्क्रीन ऊपर चला जाए तो इसके लिए हम page up की का यूज़ करते हैं। हम कह सकते हैं, यदि किसी डॉक्यूमेंट में एक पेज ऊपर जाना चाहते हैं तो हम page up की का यूज़ करते हैं। इसी तरह page down key का यूज़ एक पेज नीचे जाने के लिए किया जाता है। हम कर्सर को एक पेज नीचे करने के लिए page down key का यूज़ कर सकते हैं।
हमने यहाँ कुछ स्पेशल्स की के बारे में पढ़ा जो एक कंप्यूटर के keyboard में होती है। हमारे पास कई सारी स्पेशल कीज होती है, जिनमें से हमने काफ़ी सारी स्पेशल कीज के बारे में यहाँ देखा। एक keyboard की की को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया। पहला अल्फ़ाबेटिक की, जो अल्फ़ाबेट बटन्स में होती है। दूसरी number keys, जो नंबर बटन्स में होती है। तीसरी स्पेशल कीज, जो अलग अलग टास्क को परफॉर्म करने के काम आती है। स्पेशल कीज में से कुछ कीज को हम कॉम्बिनेशंस में भी यूज़ करते हैं। इस तरह हमने एक keyboard में अवेलेबल कीज़ के बारे में पढ़ा और यह देखा कि एक keyboard में कौन-कौन सी कीज़ होती है और यह क्या-क्या काम करती है। Thank you.